चलिए स्टूडेंट, हम लोग प्रश्न संख्या दस को हल करते हैं। देखिए प्रश्न संख्या दस में क्या कहा जा रहा है, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष इसी क्रम में three zero four five minus one four और माइनस टू माइनस वन है। तो हमें समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है जिसके शीर्ष हमें दिए गए हैं, ठीक है। तो चलिए जो हमारा समचतुर्भुज है, इस समचतुर्भुज का हम लोग समचतुर्भुज को बना लेते हैं। समचतुर्भुज स्टूडेंट हमारा एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसके जो प्रत्येक भुजा होगी बराबर होगा, ठीक है। ए भुजा इसके बराबर, ए भुजा इसके बराबर होगी। और समझिए, और ये जो भुजाएं वो समांतर होती हैं। समचतुर्भुज के जो विकर्ण हैं आपस में एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ये भी आपको पता है। चलिए ये हमने लिख लिया है। अब इसके निर्देशांक लिख दीजिए। मान लेते हैं जो बिंदु शीर्ष ए है, ए है और ए का निर्देशांक हमें थ्री जीरो दिया है। इस शीर्ष को हमने बी माना, बी का निर्देशांक हमें फोर फाइव दिया है। इस बिंदु को हमने सी माना, सी का निर्देशांक हमारे पास माइनस वन फोर है। और ये जो बिंदु है इसको हमने डी लिया, डी का निर्देशांक माइनस टू माइनस वन है, ठीक। अब देखिए जो समचतुर्भुज होता है, समचतुर्भुज के क्षेत्रफल को निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है। लिखिए, दिया है ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, है जिसके शीर्षों के निर्देशांक शीर्षों के निर्देशांक क्रमशः three zero four five minus one four तथा माइनस टू माइनस वन है। हो गया। स्टूडेंट, जो हमारा समचतुर्भुज है इसके क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, लिखिए। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल हमारा बराबर होता है एक बटे दो गुणे विकर्णों का गुणनफल। ये जो विकर्ण बी डी है, विकर्ण बी डी को मल्टीप्लाई कर देंगे एक बटे विकर्ण बी डी को मल्टीप्लाई कर देंगे ए सी से, तो हमारे पास क्षेत्रफल मिल जाएगा, ठीक है। तो लिखिए बी डी गुणे में ए सी। अब बी डी गुणे में ए सी ना, तो सबसे पहले हमें बी डी निकालना पड़ेगा। बी डी कैसे निकालेंगे, चलिए बी डी निकालते हैं। बी डी क्या होगा, बी डी का मतलब हमें इस शीर्ष से इस शीर्ष के बीच की दूरी निकालना है। तो बीच की दूरी निकालने का जो फॉर्मूला इसको आपने 7.1 में सीख लिया है, तो फॉर्मूला अप्लाई करिए, क्या होता है, X two minus X one का होल स्क्वायर। बी डी निकालना है तो एक्स टू क्या है, माइनस टू, माइनस टू हो गया, माइनस लिखिए फोर का whole square plus X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, यानी कि माइनस वन माइनस फाइव का whole square. Minus two minus चार माइनस सिक्स हो जाएगा, का वर्ग करिए, माइनस वन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स का वर्ग करिए, तो माइनस सिक्स का वर्ग करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा, माइनस सिक्स का वर्ग करेंगे छत्तीस, और छत्तीस छत्तीस हो जाएगा कितना स्टूडेंट, बहत्तर। ठीक है, और बहत्तर को आप क्या लिख सकते हो, छत्तीस गुणे में दो, छत्तीस को क्या लिख सकते हो, सिक्स रूट टू ना, छत्तीस का हमने अंडर रूट लिया तो हमारे पास सिक्स आ गया। चलिए हमारे पास बी डी तो आ गया, अब हम लोग ए सी निकाल लेते हैं। ए सी भी इसी तरीके से निकलेगा, लिखिए A C is equal to under root X two minus X one का होल स्क्वायर। ए सी निकालना है तो X two minus X one minus one minus three का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, यानी कि फोर माइनस जीरो का होल स्क्वायर। इसको हल करिए स्टूडेंट, देखिए क्या आ जाएगा, minus one minus three minus four हो गया, माइनस फोर का होल स्क्वायर करेंगे तो माइनस सोलह, माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो सोलह आएगा प्लस, ठीक है, माइनस का भी स्क्वायर हमारा प्लस ही होता है, और चार का स्क्वायर सोलह ही आएगा, और सोलह प्लस सोलह हो जाएगा बत्तीस, बत्तीस को लिख सकते हैं सोलह गुणे दो, सोलह को अंडर रूट से बाहर निकालेंगे हो जाएगा चार रूट टू। समझ गए, मात्रक लिखते चलिए। चलिए अब यहाँ पर वैल्यूज रख दीजिए, one upon two into B D का मान कितना है छः रूट टू, ए सी का मान कितना है चार रूट टू, ठीक है। लिखिए एक बटे दो गुणे छः गुणे चार करेंगे चौबीस, अंडर रूट टू को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आएगा टू, खत्म हो गया। तो यहाँ पर बचा क्या चौबीस, और जो हमारा क्षेत्रफल होता है, क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है वर्ग, यहाँ पर मात्रक, ठीक है, ये हमारा समचतुर्भुज का क्षेत्रफल आ गया, हमें यही निकालना था स्टूडेंट, हमने इसको क्या कर लिया, निकाल लिया। तो ये एकदम आसानी के साथ फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हुए आप लोग सवालों को हल कर सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से जो हमारा Question नंबर 10 था हमने इसको सॉल्व कर लिया है। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.